इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। रोसुलिपसीवी 10 कैपसूल हॉट अटेक और स्ट्रोक को रोकने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का मिश्रण है। यह दवा खराब कॉलेस्ट्रॉल यानि की LDL और ट्राइगलिस्राइड यानि की फैट के लेवल को कम करती है। इसके अलावा यह हानिकारक ब्लड क्लॉट को भी कम करता है। रोसुलिपसीवी 10 कैपसूल को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाना चाहिए। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेडियूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। डोज और इलाज का समय इस बात पर निर्भर करेंगे कि आपका इलाज किसलिए किया जा रहा है। जब तक आप पूरा कोस पूरा न कर लें, तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बहतर महसूस होने लगा हो। लाइफ अस्टाइल में कम फैट की डाइट, व्यायाम और धूम्ड पान न करने से इस दवा को बहतर तरीके से काम करने में मदद मिल सकती है। पेट में दर्द, डायरिया, यानि की दस्ट, अपच, कब्ज और सिर दर्द इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट्स हैं। इस दवा से ब्लीडिंग का खत्रा बढ़ता है, इसलिए शेविंग करने, नाखून काटने और तेजधार वाली वस्तूओं का इस्तेमाल करते समय या खलते समय, यानि की जैसे फुटबॉल, रिस्लिंग, सावधानी बरतना महत्वपून हैं। अगर आप तवचा का पीलापन, मांसपेशियों में दर्द या गहरा पेशाब देखते हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं। यह दवा लेते समय आपको लिवकार एक्षमता की नियमित निग्रानी के लिए कहा जा सकता है। इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।